नमस्कार दोस्तों, मार्च का महीना चल रहा है और आखिरी समय है। इस समय tax planning बहुत लोग करते हैं, तो मैं आप लोगों से कुछ ऐसे टिप्स शेयर करने वाला हूं जिसकी मदद से आप लोग अपनी tax planning को और इंप्रूव कर सकते हो और प्रॉपर डिसीजन ले सकते हो। तो एक बार इस वीडियो को जरूर देखिएगा जिससे कि आप लोगों को एक छोटी सी गाइडेंस मिल सके। तो मैं हूं रवि। सबसे पहले दोस्तों कि अगर आप लोग अपनी tax planning कर रहे हो ना, तो आप लोगों के पास ये पता होना चाहिए, आप लोगों के दिमाग में और आप लोगों के कॉपी पेन में लिखा होना चाहिए कि हाँ भैया, मेरे पास मेरे रेंज में ये ये सेक्शंस है और इनके अंतर्गत मुझे इतनी छूट मिलती है। तो कुछ पॉपुलर सेक्शंस हैं जिनके अंतर्गत आपको छूट मिलती है, वो मैं बता देता हूँ। सबसे पहला सेक्शन एटीसी का, जिसमें डेढ़ लाख रुपए तक का टैक्स छूट मिलता है। मैं आप लोगों को एक वीडियो भी अटैच कर देता हूँ जहाँ पे सारे सेक्शंस मैंने दिए हैं और उनमें कितनी टैक्स छूट है, कितना आप लोगों को मिल सकता है, वो सब कुछ वहाँ पे मेंशन है। तो आई बटन में आप लोग एक बार जरूर चेक कर लेना, वहाँ पे सब कुछ मेंशन है, ठीक है। और दूसरा एटीजी और एटीडी, जिसमें आप लोगों के हेल्थ इंश्योरेंसेज वगैरह कवर हो सकते हैं। आप अपने सीनियर सिटीजन्स को इन्वॉल्व कर सकते हैं, जिसमें आप पचास हज़ार रुपये तक का क्लेम ले सकते हैं। आप अपने एक्सपेंसेस के लिए, अगर आप इंश्योरेंसेस उसके लिए उनके लिए नहीं लिए हो, तो आप इसके अंतर्गत उनके ऊपर किए गए मेडिकल एक्सपेंसेस को भी क्लेम कर सकते हो। आप ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तक का अपने ऊपर क्लेम ले सकते हो। तो बहुत सारे ऑप्शन है। हेल्थ इंश्योरेंस के प्रीमियम आप लोगों के एटीसी के अंतर्गत कवर होते हैं, तो इस बात का ध्यान रखना। एटीडी में आप लोगों के जो भी एक्सपेंसेस वगैरह हैं पचास हज़ार पच्चीस हज़ार तक का, इसमें आप टैक्स क्लेम ले सकते हो। वहीं पे एटीजी में आप कोई भी संस्था को दान करते हो, किसी भी गवर्नमेंट संस्था को दान करते हो, यानी कि आप लोग you know उदारता दिखाते हो, तो गवर्नमेंट आप लोगों को वहाँ पे हंड्रेड परसेंट तक की टैक्स छूट देती है। कई कई एनजीओज में आप लोगों को फिफ्टी परसेंट तक का छूट मिलता है, यानी कि अगर आप लोग एक लाख रुपए दे रहे हो तो वहाँ पे पचास हज़ार रुपये तक टैक्स सेव कर सकते हो। तो आप लोग अगर कहीं पे दान करना चाहते हो अपने पैसे, तो हंड्रेड परसेंट तक टैक्स रिबेट ले सकते हो आप अपने इनकम पे। जैसे कि मान लो आप लोगों की दस लाख इनकम है, आप लोगों को पाँच लाख पे टैक्स भरना है, तो आप लोग पाँच लाख रुपए किसी को डोनेट करके पूरा का पूरा टैक्स सेव वहाँ पे कर सकते हो। और पाँच लाख पे वैसे भी आप लोगों को किसी भी तरह का टैक्स देनदारी नहीं मिलती है। वैसे ही आप लोगों के और भी कई सारे सेक्शंस हैं जिनको मैं आई बटन में लगा दे रहा हूँ, वहाँ पर जाकर के देख लो। और एचआरए के थ्रू भी अगर आप एम्प्लॉई हो तो वहाँ पर भी आप अपना क्लेम ले सकते हो, ठीक है। तो इन चीज़ों पे थोड़ा सा गौर करो। और दूसरी चीज़ कि आप अपने सारे Investment ऑप्शंस को लिख लो। सारे Investment ऑप्शंस यानी कि जो भी आपने कहीं भी पैसा डाल रखा है, क्रिप्टो में डाल रखा है पैसे, क्योंकि आजकल ईटीएफ्स वगैरह बहुत आ रहे हैं, तो आप लोगों के पैसे कहीं ना कहीं होंगे। एक एक म्यूचुअल फंड्स, एक एक ईटीएफ्स, एक एक शेयर्स के बारे में पूरी डिटेल में लिख लो जो इस साल आपने पैसे डाले हुए हैं, जो इन्वेस्ट किया हुआ है, ठीक है। और साथ में आप लोग ये भी देखो कि कई बार क्या होता है ना कि हम गलत Investment डिसीजन ले लेते हैं Last Minute पे। अब होता क्या है ना कि आप लोगों के सामने ऐसे बहुत सारे ब्रोकर्स आपको अप्रोच करेंगे कि भैया लास्ट समय है, आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर दीजिए, आपका इतना टैक्स बच जाएगा, ये इंश्योरेंस ले लीजिए, ये हेल्थ इंश्योरेंस ले लीजिए, यहाँ पे पैसा डाल दीजिए, बहुत सारे Investment एडवाइजर आपको मिलेंगे। तो आप लोगों को ध्यान रखना है कि अगर आप लोगों का केवल और केवल गोल tax planning है तो एटीसी को देख लो कि एटीसी में आपने कितना डाला है, क्योंकि most of the investment options जो हैं, चाहे वो ईएलएसएस के थ्रू हो या फिर आपका कोई भी गवर्नमेंट स्कीम्स हो जिनमें आप इन्वेस्ट कर रहे हो, खास करके अगर हम एनपीएस की बात करते हैं तो उसमें फिफ्टी थाउजेंड का एक्स्ट्रा ऑप्शन मिल जाता है सेव करने का, यानी कि दो लाख तक आप लोग सेव कर सकते हो एनपीएस में डाल करके।
तो आप लोग एक बार इन चीज़ों को देख लेना कि हाँ मेरा गोल केवल टैक्स सेविंग का ही है तो मैं एटीसी को एक्स्ट्रा क्यों ऐड करूँ जब मेरा डेढ़ लाख हो चुका है। तो आप लोग किसी के फ़ायदे के लिए you know <laughs> किसी के फ़ायदे का शिकार मत हो जाना। मतलब कि मुझे प्रॉफिट लेना है भाई, तो मैंने आप लोगों को मिर्च मसाला लगा करके मिठाई घोल करके आप लोगों को पिला दी, आप लोगों को फ़ायदा दिखा दिया, बट उसमें मेरा कोई फ़ायदा नहीं है, जो मेरा मोटिव है वो नहीं मुझे मिल रहा है। तो इस बात का ध्यान रखना। आप अपने होम लोन्स पर भी टैक्स बचा सकते हो, आप अपने कॉन्ट्रीब्यूशंस को बढ़ा सकते हो। कॉन्ट्रीब्यूशंस को यानी कि आ, आप मान लो ईपीएफ में इन्वेस्ट कर रहे हो या फिर एनपीएस में इन्वेस्ट कर रहे हो या फिर आप you know PPF में इन्वेस्ट कर रहे हो, प्रोविडेंट फंड्स या फिर कोई भी ऐसी स्कीम्स में इन्वेस्ट कर रहे हो, तो आप अगर कहीं और नहीं जाना चाहते, if you have enough insurances and सब कुछ है, तो आप लोग अपने कॉन्ट्रीब्यूशन को बढ़ा सकते हो, जिससे कि आप लोगों की जो लॉन्ग टर्म में प्लानिंग है उसमें आप लोगों का वेल्थ अच्छा क्रिएट हो सकता है। एंड सबसे आखिरी बात जो कि आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, new tax regime and old tax regime में आप लोगों को देखना पड़ेगा, क्योंकि कई बार इनकम्स छोटी होती है, क्योंकि मेरे आसपास के लोग हैं जो tax planning करते हैं, तो मैं उनको बताता हूँ कि कहाँ कहाँ पे कैसे क्या कर सकते हैं। तो एक जो सबसे बड़ा मुद्दा होता है, जिनकी इनकम पाँच से सात लाख रुपए तक के बीच में, इवन टेन लाख रुपीज़ तक में भी है, तो वो अपना investment करते भी हैं, अगर कोई टैक्स सेक्शन के थ्रू बेनिफिट्स भी लेते हैं टैक्स का, तो वो उतना ज़्यादा उनको छूट नहीं मिल पाती है as compare to new tax regime, क्योंकि न्यू टैक्स रिजीम में अलग अलग इनकम स्लैब्स के अकॉर्डिंग आप लोगों के taxes डिस्ट्रीब्यूट है, तो उसी के हिसाब से उतना परसेंटेज आप लोगों को बनता है, यानी कि आप लोगों का जो taxes है वो थोड़े बीच बीच में टूट चुके हैं। ओल्ड टैक्स रिजीम में आप लोगों को सेक्शंस वाइज, जैसे कि eighty C, eighty D, eighty G जो मैंने बात करी, eighty T T, H R A के थ्रू, तो वो सारी चीज़ों का अगर आप छूट लेना चाहते हैं, तो अगर आप एक प्राइवेट एम्प्लॉय या फिर गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो, तो एज ए एम्प्लॉय पर्पज़ आप एक बार चेक कर लेना कि अगर आपका कुछ एच आर ए वगैरह बन रहा है जिसके थ्रू आप लोगों को ज़्यादा छूट मिल पा रही है ओल्ड टैक्स रिजीम से, तो एक बार कंपेयर कर लें, क्योंकि मैंने बहुत से लोगों के taxes वगैरह प्लान किए हैं जिसमें ये समझ में आया है मुझे कि न्यू टैक्स रिजीम ज़्यादातर लोगों के लिए फ़ायदेमंद होता है जिनकी इनकम लो है, ठीक है। इवन हायर इनकम स्लैब में भी हैं आप ना, तो न्यू टैक्स रिजीम आप लोगों के लिए बेनिफिशियल हो सकता है। तो Last Minute में आप लोगों को ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि हाँ मेरे पास टैक्स सेविंग के ऑप्शंस होने ही चाहिए, मुझे टैक्स सेविंग के लिए हेल्थ इंश्योरेंस, लाइफ इंश्योरेंस, फलाना ढिमकाना, ये निवेश वो निवेश करना ज़रूरी है। तो एक बार आप लोग किसी कंसल्टेंट से ये सारी एडवाइस ले लीजिए कि हाँ अगर मैं न्यू टैक्स रिजीम के थ्रू डालता हूँ, आप लोगों को ऑनलाइन भी वेबसाइट मिल जाएंगे जिनमें आप अपनी एनुअल इनकम डालोगे, तो आप अगर आप अपने कुछ इन्वेस्टमेंट्स भी कर रखे हैं तो वो सेक्शंस वाइज वो सारी चीज़ें दिखा देते हैं, तो उससे आप लोगों को एक कैलकुलेशन पता चल जाएगा, आप क्लियर टैक्स को फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे एक कंसल्टेंट ले सकते हो, तो हज़ार दो हज़ार रुपये फ़ीस लगेगी, आप उनसे प्रॉपर अपनी इनकम वगैरह बता करके उनसे बता सक, पूछ सकते हो कि मेरे लिए कौन सा बेस्ट रहेगा। तो आप लोगों के सामने बहुत सारे ऑप्शंस हैं, एक दो हज़ार रुपये कहीं खर्च कीजिए, अगर आप मैनुअल कर सकते हो तो आप मैनुअल करके देख लो, वो ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा आपके लिए। तो एक बार न्यू टैक्स रिजीम को ओल्ड टैक्स रिजीम से कैलकुलेट करके देख लो। तो ये कुछ टिप्स हैं जिनको आप ध्यान रखें, क्योंकि Last Minute में ना मैंने एक बार गलती करी है 2017 में, एंड उसकी वजह से मैंने एक गलत Investment किया था, गलत Investment की वजह से मुझे बाद में पछताना पड़ा, दो साल बाद मुझे पछताना पड़ा <laughs> ठीक है, क्योंकि मुझे पैसे की ज़रूरत थी, मैं वहाँ से वो पैसे नहीं विड्रॉ कर सकता था। तो एक ये भी ज़रूरी है कि आप लोग अपने पैसे वहीं डालें जहाँ से आप लोगों को पता हो कि भैया टैक्स सेव करने के चक्कर में फ्यूचर में मुझे कोई दिक्कत ना हो। तो वीडियो में इतना ही है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अगर आप लोगों को हेल्पफुल लगी हो। चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर सकते हो। बाकी यहाँ तक देख रहे हो तो लाइक तो करना बनता है यार। चलो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।